फ्रेंड्स फाइनली मेरे पास Cashify से रिप्लेसमेंट मोबाइल आ गया है और ये ब्लू डार्ट के थ्रू आया है और ये रिप्लेसमेंट लेने में मुझे काफ़ी मेहनत करनी पड़ी है, काफ़ी एफर्ट लगाए मैंने, बहुत सारे मेल मैंने Cashify को डाले और Cashify ने मुझे एक ऑप्शन दिया था कि मैं स्टोर पर जाकर भी रिप्लेसमेंट ले सकता हूँ। बट जब मैं स्टोर पर गया था तो वहाँ पर मुझे जो 12 मिनी का स्टॉक मिला था उसमें ज़्यादा अच्छी क्वालिटी नहीं थी। दो फेयर कंडीशन में मोबाइल अवेलेबल थे जिन पर बहुत सारे स्क्रैच और डेंट लगे हुए थे, तो वो मैंने नहीं देखे। और जो गुड कंडीशन में अवेलेबल था वो देखने में काफ़ी अच्छा था, बट उसके अंदर एक बैटरी का इशू था। फ़ोन के अंदर बैटरी हेल्थ 100% शो कर रहा था, लेकिन जब मैं थ्री टूल से चेक कर रहा था तब उसके अंदर कुछ और बैटरी हेल्थ निकल के आ रहा था। और जब मैंने दोनों का बैटरी टेस्ट करके देखा तो मुझे जो ऑनलाइन मोबाइल रिसीव हुआ था वो ज़्यादा बेटर लगा बजाय 100% बैटरी हेल्थ के साथ। तो मैं समझ गया था कि इसके अंदर बैटरी चेंज है और उसका बैकअप भी बहुत अच्छा नहीं है, तो इसलिए मैंने वहाँ से भी नहीं लिया। तो मेरे मन में ये डाउट था कि अब मुझे पता नहीं ऑनलाइन रिप्लेसमेंट मिलेगा नहीं मिलेगा, लेकिन उसके बाद भी मैंने काफ़ी सारे मेल किए थे जिसके बिहाफ पर मुझे अब ऑनलाइन रिप्लेसमेंट मिल गया है फाइनली। तो जल्दी से मैं इसको अनबॉक्स करता हूँ और इस बार की देखिए पैकेजिंग कुछ इस तरह की है। बाहर के बॉक्स के बाद देखिए कुछ इस तरह का अंदर भी एक पैकेज है, बट इस बॉक्स के ऊपर उन्होंने किसी तरह का कोई बबल रैप नहीं किया है, जबकि बबल रैप होना चाहिए था प्रोडक्ट की सेफ्टी के लिए। और यहाँ पर देखिए जो इसके ऊपर सील लगा हुआ है ये कुछ अलग तरह का है। पहले मेरे उस पर Cashify का सील था और ये देखिए यूं ही छूट गया। और यहाँ पर भी एक सील लगा हुआ है। इस बार का जो सील है वो अलग तरह का है। पहले जो मुझे बॉक्स पर सील मिला था उसके ऊपर Cashify लिखा हुआ था प्रॉपर। तो मैं यहाँ पर ये सील हटा लेता हूँ और देखिए बॉक्स चारों तरफ से कुछ इस तरह का है और यहाँ पर प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन अवेलेबल है इस तरह से। तो जल्दी से ओपन करके देख लेते हैं कि इस बार रिप्लेसमेंट में किस तरह का डिवाइस मिला है। और मैंने इसका पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो भी बनाया है जिसको आप चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर आप इसका इनवॉइस बिल देख सकते हैं और बैक साइड में ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। एसेसरीज़ में ये ट्वेंटी वोट का पावर अडेप्टर है, ये कंपेटिबल पावर अडेप्टर है। और ये देखिए कुछ इस तरह की इसका lightning cable, मैं दोनों के पोर्ट्स दिखाने की कोशिश करता हूँ, इस तरह की है। ये ओरिजिनल नहीं है, ये भी कंपेटिबल है, बट ये एसेसरीज आपको थ्री मंथ्स की वारंटी के साथ मिलती हैं, तो ये अच्छी बात है। और इसके अंदर एक ये छोटा सा कार्ड है, वारंटी कार्ड, यहाँ पर भी आप इंफॉर्मेशन रीड कर लेना। और एक ये सिम इजेक्टर पिन। और इसके बॉक्स पर तो सील लगाने का कोई मतलब ही नहीं बनता। देखिए जो सील लगाया गया है वो इसके कवर के ऊपर है और यहाँ पर है ही नहीं, तो ये सील लगाने का कोई फ़ायदा दिखता नहीं है, इस तरह से प्रॉपर सीलिंग नहीं है। और जो फ़ोन इसके अंदर आया यहाँ पर भी अगर देखा जाए तो इस तरह का देखिए फॉर्म लगा हुआ है, बट ये इसको प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा। बबल रैपिंग होनी चाहिए थी मोबाइल की सेफ्टी के लिए।
फ़ोन के ऊपर कितने स्क्रैच हैं, कितने डेंट हैं, उसके लिए मैं पहले फ़ोन को अच्छे से क्लीन कर लेता हूँ ये माइक्रोफाइबर क्लॉथ का यूज़ करके, ताकि हमें अच्छे से स्क्रैच और डेंट विजिबल हो जाए। तो ये देखिए बैक साइड में कैमरा लेंस के ऊपर मैं स्क्रैच देखने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर देखिए हल्का सा स्क्रैच लगा हुआ है इस तरफ, ये देखिए यहाँ पर ग्लास के ऊपर स्क्रैच है। तो देखेंगे कि कैमरा सैंपल के अंदर हमें कोई प्रॉब्लम ना देखने के लिए मिले। और ये इसका माइक, ये काफ़ी क्लीन है। दूसरे का कैमरा लेंस काफ़ी अच्छा है, क्लीन है। और बैक साइड में देखिए कोई भी स्क्रैच या डेंट नहीं है बैक ग्लास पे। और ये साइड में ये यहाँ पर पावर बटन, तो ये देखिए यहाँ पर कुछ डेंट लगे हुए हैं, यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा खासा डेंट लगा हुआ है इस तरफ। और ये बॉटम में देखिए इसके स्पीकर ग्रिल क्लीन है। और अंदर से चार्जिंग जैक देखते हैं एक बार, कभी-कभी इसके अंदर भी डस्ट देखने के लिए मिलता है, काफ़ी बार मैंने ऐसा देखा है। लेकिन हाँ, चार्जिंग जैक इस बार काफ़ी क्लीन है। और अंदर से आपको इसकी पिन्स देखने में मिल रही होंगी, ये देखिए इस तरफ। और यहाँ पर देखिए दूसरे कॉर्नर पे भी इस तरफ डेंट लगे हुए हैं, यहाँ पर छोटे-छोटे डेंट लगे हुए हैं। और ये वॉल्यूम डाउन, वॉल्यूम प्लस, ये इसका रिंगर बटन। और टॉप में देखा जाए तो यहाँ पर भी हल्का सा स्क्रैच लगा हुआ है, इस तरफ भी है। काफ़ी सारे इस बार स्क्रैच और डेंट मिले हैं। मैं इस बार डिस्प्ले को पहले क्लीन कर लेता हूँ। देखिए मैंने डिस्प्ले को काफ़ी अच्छे से क्लीन किया है। अब यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखेंगे तो कैमरे के देखिए फ्रंट कैमरे के ऊपर इस तरफ और यहाँ पर भी हल्के हल्के माइनर स्क्रैच हैं। और ये देखिए इस तरफ, इस तरफ एक यहाँ पर ये लाइट के रिफ्लेक्शन से आपको देखने में मिलेगा इस तरह से। और नीचे भी यहाँ पर भी कुछ छोटे-छोटे स्क्रैच लगे हुए हैं। माइनर स्क्रैचेस बहुत सारे हैं स्क्रीन के ऊपर। गुड कंडीशन में इतने स्क्रैच और डेंट एक्सपेक्टेड नहीं थे। इसको मैं जल्दी से ऑन करके देख लेता हूँ। और यहाँ पर देखिए ऑन करने के बाद डायरेक्टली फ़ोन ऑन हो गया है। यहाँ पर मैं एक बार देख लेता हूँ कि फ़ोन पहले से यूज़ तो नहीं किया है। यहाँ पर कोई फ़ोटो वगैरह नहीं है। कॉल लॉग में जाके चेक कर लेते हैं, यहाँ पर भी कुछ नहीं है। और सबसे पहले चलते हैं बैटरी हेल्थ के अंदर, क्योंकि जब मैंने फ़र्स्ट टाइम ऑर्डर किया था तब मुझे बैटरी हेल्थ 84% मिला था। और देखिए इस बार जो बैटरी हेल्थ है वो 89% है, जो काफ़ी अच्छा है। बट हम ये चेक करेंगे कि बैटरी ओरिजिनल है या फिर रिप्लेस है, वो थ्री टूल के अंदर हम चेक कर लेंगे।
यहाँ पर थर्टी वन परसेंट है, फाइव फिफ्टी टाइम हो गया। और अगर मैं जर्नल के अंदर जाता हूँ, अबाउट के अंदर, तो यहाँ पर देखिए जो मॉडल नंबर है H N forward slash A, तो ये एक इंडियन वेरिएंट है जो कि अच्छी बात है। और ये फर्स्ट बूट के बाद देखिए सिक्सटी फोर जी बी में से fifty two point seventy seven G B यहाँ पर मुझे अवेलेबल है। और आई ओ एस वर्जन सिक्सटीन पॉइंट टू। और मैं यहाँ डिस्प्ले बैटरी में जाता हूँ तो यहाँ पर देखिए ट्रू टोन ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। जैसे मैं ट्रू टोन को ऑन और ऑफ कर रहा हूँ वैसे ही मुझे स्क्रीन पर थोड़ा सा डिफरेंस देखने में मिल रहा है, तो मतलब ये भी ठीक काम कर रहा है। और डिस्प्ले की क्वालिटी को देखने के लिए ना आप कोई वाइट वॉलपेपर निकाल के चेक कर सकते हैं जिसके अंदर कोई येलो टिंट या फिर कोई कलर टिंट नहीं दिखना चाहिए। स्क्रीन को एक्सट्रीम एजेस पर ले जाने पर आपको वो प्रॉपर वाइट दिखना चाहिए इस तरह से। और दूसरा, आप डिस्प्ले को ऐसे प्रेस करके भी देख सकते हैं, अगर वो रिप्लेस होती है या प्रॉपरली फिक्स नहीं होती है या फिर फ़ोन को ओपन किया गया है तो उससे पता चल जाता है, क्योंकि उसकी डिस्प्ले अंदर की तरफ प्रेस होने लगती है। यहाँ पर मैंने डिस्प्ले को चारों तरफ से देखा प्रेस करके, तो ये बाहर या फिर अंदर नहीं जा रही है, प्रॉपरली फिक्स है। क्योंकि जो मैंने Cashify के स्टोर पर एक आईफोन देखा था उसका डिस्प्ले इसके बॉर्डर से बाहर निकला हुआ था, इसके फ्रेम से बाहर जा रहा था, तो वो मुझे फ़ोन ठीक नहीं लगा। डेफिनेटली वो फ़ोन ओपन किया गया और उसको प्रॉपरली फिक्स भी नहीं किया गया है। तो यहाँ पर डिस्प्ले मुझे ओरिजिनल लग रही है। यहाँ पर फ़ोन का स्पीकर टेस्ट करके देख लेते हैं और बटन वगैरह भी चेक कर लेते हैं। ये वॉल्यूम डाउन, वॉल्यूम प्लस, ये इसका रिंगर बटन यहाँ पर भी प्रॉपर वर्क कर रहा है और उसका हैप्टिक फीडबैक भी अच्छा है। ये पावर बटन ये भी वर्किंग है। और इसका कैमरा भी टेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि जो इसका एक कैमरे लेंस के ऊपर स्क्रैच लगा हुआ था। मैं यहाँ पर एक फ़ोटो ले लेता हूँ, ये अल्ट्रा वाइड में, ये फ्रंट कैमरे का फ़ोटो, और यहाँ पर वीडियो भी चेक कर लेते हैं। ऑटो फोकस यहाँ पर वर्किंग है इस तरह से। यहाँ पर देखिए जो मैंने फ्रंट कैमरे से फ़ोटो लिया है यहाँ पर काफ़ी क्लियर है। मैं अगर जूम इन करता हूँ तो फुल जूम करने के बाद देखिए कुछ इस तरह की पिक्चर क्वालिटी यहाँ पर फ्रंट कैमरे से देखने के लिए मिल रही है। जो मेरा स्किन टोन है वो काफ़ी हद तक नेचुरल है। और यहाँ देखिए माइक के पास भी जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी डिटेल्स देखने के लिए मिल रही है। और ये अल्ट्रा वाइड में जो फ़ोटो लिया था यहाँ पर भी काफ़ी जूम करने के बाद इस तरह की पिक्चर क्वालिटी आ रही है और यहाँ पर पिक्सल्स ज़्यादा नहीं फट रहे हैं। थोड़ा सा यहाँ पर मुझे देखिए इस तरह से देखने के लिए मिल रहा है। ये जो हमने नॉर्मल मोड में फ़ोटो लिया था यहाँ पर देखिए काफ़ी जूम करने के बाद यहाँ पिक्चर क्वालिटी अच्छी लग रही है। और जो कैमरे के लेंस के ऊपर जो स्क्रैच लगा हुआ था उसका कुछ ऐसा इम्पैक्ट देखने के लिए नहीं मिल रहा है कैमरे रिजल्ट के अंदर। और मैं यहाँ इसके अंदर जियो का सिम इंसर्ट करके देख लेता हूँ। तो यहाँ पर ये एल टी लिखा आ गया है। और साउंड टेस्ट करने के लिए मैं कोई एक रैंडम म्यूज़िक प्ले करके देख लेता हूँ और वॉल्यूम फुल कर लेता हूँ।
साउंड आउटपुट काफ़ी लाउड है, काफ़ी क्लियर है और जो जो बेस है वो थोड़ा सा कम है, बट जो ट्रेबल है वो काफ़ी तेज़ है इसके अंदर। और यहाँ पर एक टेस्ट कॉल करके देख लेते हैं।
Welcome to Jio.
तो यहाँ पर सिम भी प्रॉपर वर्क कर रहा है। मैं यहाँ पर एक बार इसका वाईफाई टेस्ट कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं वाईफाई भी कनेक्ट हो गया है। और एक बार सेटिंग के अंदर जाते हैं, सॉफ्टवेयर अपडेट चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पर मुझे सॉफ्टवेयर अपडेट मिल रहा है 16.5.1। इसको मैं बाद में अपडेट कर लूँगा। और मैं कैमरा ऐप के अंदर जाता हूँ और मैं यहाँ पर 500 फ़ोटोज़ लूँगा बर्स्ट मोड में। तो मैं इस सेटिंग को ऑन कर लेता हूँ। फ़ोटो लेने से पहले देखिए बैटरी है 26%। अब मैं वापस से कैमरा के अंदर जाता हूँ और 500 फ़ोटोज़ लूँगा और उसके बाद देखते हैं कि कितना बैटरी ड्रेन होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर लगभग मैंने 500 फ़ोटोज़ ले लिए हैं और देखिए बैटरी अब 24% पर आ गया, मतलब 2% का बैटरी ड्रेन हुआ है। अगर आपकी बैटरी परसेंटेज 50 से नीचे है और उसके अंदर अगर इतना ड्रेन होता है 2% तो वो ठीक है, क्योंकि इससे पहले जो मैंने iPhone 12 mini लिया था वो 50% से ज़्यादा होने पर तो अच्छा रिजल्ट दे रहा था बैकअप में, लेकिन जब मैं 50% से कम जाता हूँ, 40% या 30%, तब बैटरी ड्रेन ज़्यादा होता था और बस्ट मोड में लेने पर 4% तक ड्रेन चली जाती थी बैटरी। तो उससे मेरे को पता चल गया था कि जो उसका बैकअप है वो मुझे इतना अच्छा नहीं मिलेगा, और क्योंकि उसका बैटरी हेल्थ भी 84% था, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे मैं इसकी एसेसरीज़ भी चेक कर लेता हूँ जल्दी से, क्योंकि पिछली बार जो मैंने फ़ोन लिया था उसका पावर, पावर एडेप्टर ख़राब हो गया था एक दो दिन बाद, लेकिन Cashify वालों ने उसको चेंज कर दिया था जब मैं स्टोर पर गया था। यहाँ पर देखिए बैटरी पावर आ गया है। और वायरलेस टेस्ट भी करके देख लेते हैं। मैं यहाँ पर रेगर ब्रांड का वायरलेस चार्जर यूज़ कर रहा हूँ, तो वायरलेस टेस्टिंग भी देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर भी इसने पावर डिटेक्ट कर लिया है, तो उसका वायरलेस चार्जिंग भी प्रॉपर वर्किंग है। तो यहाँ पर थ्री टूल से चेक करने के लिए मैं इसको लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर ट्रस्ट पे क्लिक करता हूँ और ये थ्री टूल एप्लीकेशन मैं यहाँ से लॉन्च कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए 24% बैटरी यहाँ पर और इस तरफ भी विजिबल है। तो यहाँ पर देखिए बैटरी हेल्थ 89% और यहाँ पर भी 89% आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि बिल्कुल एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन है। और चार्ज टाइम की बात करें तो 441 टाइम्स ये फ़ोन चार्ज किया गया है। और देखिए जर्नल के अंदर जो मॉडल नंबर, सीरियल नंबर है वो भी यहाँ पर सेम मैच कर रहा है। और अब इसका वेरिफिकेशन रिपोर्ट भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए आपको सारी जो टेस्ट रिजल्ट वैल्यू है वो नॉर्मल शो कर रहा है, और वो तब करेगा जब आपकी एक्स फैक्ट्री वैल्यू और रीड वैल्यू दोनों सेम होंगी। और जो इसका टेस्टिंग स्कोर 98% और प्रोडक्शन डेट की बात की जाए तो 29 नवंबर 2020 और iOS वर्जन 16.2 जो मैंने फ़ोन के अंदर दिखाया था, और बाकी मैं इसको लेटेस्ट वर्जन में अपग्रेड कर लूँगा।
और इन शॉर्ट आप ये सारी इन्फॉर्मेशन रीड कर सकते हैं। फ़ोन को ऑर्डर करने से लेके फ़ोन का रिप्लेसमेंट लेने तक के बारे में मैंने सारी इन्फॉर्मेशन इस पेपर पे शेयर की है। और अगर आपको उसको डिटेल में समझना है तो मैंने इसका पार्ट वन वीडियो बनाया और कंप्लेंट करने का सही तरीका क्या है वो आपको पार्ट टू वीडियो मिलेगा, जिसके थ्रू मुझे ये रिप्लेसमेंट मिल पाया है। तो फ्रेंड्स मैंने इसको 50 परसेंट के आसपास चार्ज किया है। मैं इसको फुल चार्ज नहीं करूँगा क्योंकि बैकअप में इशू ज़्यादातर 50 परसेंट बैटरी चार्ज के नीचे देखने के लिए मिलता है, तो मैं इसको फुल चार्ज नहीं करूँगा। और ये मैंने फ़ोन रीसेट कर लिया है और इसके अंदर अपनी एप्पल आईडी से भी लॉगिन कर लिया है। और काफ़ी बार ऐसा होता है कि फ़ोन को रीसेट करने के बाद या अपडेट करने के बाद जो उसका बैटरी हेल्थ है वो काफ़ी बार कम देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर देखिए फिर से 89% बैटरी हेल्थ ही हमें देखने के लिए मिल रहा है। और मैंने इसको लेटेस्ट आईओएस वर्जन में भी अपग्रेड कर लिया है। और फ़ोन का बैटरी बैकअप टेस्ट करने के लिए यहाँ पर हम फिर बीजीएमआई से स्टार्ट करेंगे। और यहाँ पर टाइम देख लीजिए नौ बज के दस मिनट और फिफ्टी परसेंट बैटरी। और गेम स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसका ग्राफिक सेटिंग, क्योंकि ऐसा नहीं है कि इसमें लैग देखने के लिए मिलते हैं, थोड़े बहुत लैग आते हैं इसके अंदर, वो हीटिंग के टाइम पर आते हैं। तो ये देखिए स्मूथ एक्सट्रीम, बैलेंस के अंदर भी एक्सट्रीम, एच डी के अंदर एक्सट्रीम और एच डी आर के भी अंदर एक्सट्रीम फ्रेम रेट देखने के लिए मिल जाते हैं। और ये अल्ट्रा एच डी भी सपोर्ट करता है, जिसको डाउनलोड करने के बाद जो फ्रेम रेट रहेंगे वो सिर्फ अल्ट्रा तक रहेंगे। तो यहाँ पर मैं एच डी आर एक्सट्रीम पर गेम प्ले करने वाला हूँ ताकि पता चले कि मैक्सिमम ग्राफिक में हमें किस तरह का यहाँ पर बैकअप देखने के लिए मिलेगा। और मैच को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ ब्राइटनेस 70% के आसपास है और वॉल्यूम यह 50% रखते हैं। और गेम स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दिखाता हूँ उसका टेम्परेचर। तो फ्रंट में 39.9 और रियर में 40.4। और मैक्सिमम ग्राफिक पे देखिए कुछ इस तरह का एनिमेशन यहाँ पर देखने में मिल रहा है। अभी जस्ट मैंने गेम को स्टार्ट किया है तो इतना ज़्यादा लैग या फिर हीटिंग नहीं मिलेगा देखने के लिए। मैं जल्दी से लैंड कराता हूँ ताकि वीडियो का लेंथ ज़्यादा बड़ा ना रहे। और यहाँ पर कुछ इस तरह का ग्राफिक परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगा। कुछ इस तरह की ग्राफिक क्वालिटी है फ्रेंड्स हायर ग्राफिक सेटिंग में, ये देख सकते हैं। थोड़े से लैग होते हैं जब ये हीटिंग करता है, बट ये हम चेक करेंगे कि इसके अंदर हीटिंग इशू है या नहीं है। तो वीडियो लेंथ को मेंटेन रखने के लिए मैं गेम को जल्दी से एंड करता हूँ और फिर आपके साथ इसका बैटरी रिजल्ट शेयर करूँगा। अब देखिए यहाँ पर काफ़ी हीट हो गया पीछे से, मैं आपको इसका टेम्परेचर दिखाता हूँ। 42.8 पहुँच गया और फ्रंट में देखिए 42.3। तो इस तरफ से काफ़ी हीट हो रहा है। और यहाँ पर अब देखिए ये थोड़ा थोड़ा लैग भी कर रहा है गेम। यहाँ पर देखिए पहले जैसा स्मूथनेस नहीं है और हल्का हल्का यहाँ पर लैग अब हमें गेम के अंदर देखने के लिए मिल रहा है। क्योंकि मैंने फ़ैन ऑफ किया हुआ है तो इसलिए भी ज़्यादा हीट कर रहा है, बट आपके रूम में अगर फ़ैन या फिर एसी है तो तब ये शायद इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करेगा।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मेरा गेम एंड हो गया है। मैं यहाँ पर जल्दी से आपको रिजल्ट दिखाता हूँ। तो हमने नौ बज के दस मिनट से स्टार्ट किया था और फिफ्टी थ्री से थर्टी थ्री परसेंट पर बैटरी आ गया, तो बीस परसेंट का यहाँ पर ड्रेन हुआ है और लगभग आधे घंटे से ऊपर की गेमिंग करी है। और मैं आपको जल्दी से इसका टेम्परेचर दिखाता हूँ। फोर्टी टू पॉइंट नाइन फ्रंट में और रियर में देखिए हाई यहाँ पर टेम्परेचर शो कर रहा है। तो कुछ इस तरह का बैकअप मुझे अभी इस फ़ोन से मिल रहा है 89 परसेंट बैटरी हेल्थ होने के बाद भी। और इससे पहले जो मेरे पास 84 परसेंट बैटरी हेल्थ के साथ फ़ोन आया था उसका बैकअप किस तरह का था वो भी आप उसके पार्ट टू वीडियो में देख लेना, जिसमें मैंने डिटेल में समझाया है। अगर आप सेकंड हैंड या फिर refurbished mobile परचेज़ करने का सोच रहे हैं तो वो आप कहीं से भी परचेज़ करिए, बट उसका ये भी देखना होता है कि उस After Sale Support कैसा है और जितने भी ऑनलाइन वेबसाइट हैं क्या उनका कोई ऑफलाइन एड्रेस है जिस पर जाकर आप वारंटी भी क्लेम कर सकते हो। तो जैसे कि मैं Cashify के केस में स्टोर पर भी गया, मेरे पास एक वो ऑप्शन भी था और बाद में जब मुझे वहाँ से फ़ोन ठीक नहीं मिला तो मैंने दूसरा ऑप्शन चूज़ किया जहाँ पर कि मैं जहाँ पर मैंने रिप्लेसमेंट के लिए और भी मेल डाले और फिर उन्होंने मुझे ऑनलाइन ये फ़ोन दिया है। रिप्लेसमेंट या वारंटी क्लेम करना इतना ईजी नहीं होता, आप, आपको प्रॉपर प्रूफ प्रेजेंट करने पड़ेंगे, आपको इशू दिखाना पड़ेगा, जिसके लिए मैंने मेल पर वीडियो भी अटैच करके डाला कि मैं ये बैटरी प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ। बट जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, क्योंकि हर वक्त आपको मेल पे फॉलोअप लेना पड़ेगा, रिप्लाई चेक करने पड़ेंगे, फिर आपको मेल डालना पड़ेगा, वो क्या इन्फॉर्मेशन आपसे मांग रहे हैं आपको वो प्रेजेंट करनी पड़ेगी। तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है और टाइम टेकिंग हो जाता है। बट इन दी एंड मुझे Cashify से रिप्लेसमेंट मिल गया जिसका बैटरी हेल्थ पहले से बेटर है और थोड़े से स्क्रैचेज हैं, माइनर स्क्रैचेज, जिसको मैं मैनेज कर लूँगा। तो फ़ोन अगर आप कहीं से भी परचेज़ करने जा रहे हैं तो खुद की नॉलेज और अपना एक्सपीरियंस और रिसर्च करिए, उसके बाद कहीं से भी फ़ोन परचेज़ करना। अगर आपके मन में कोई भी डाउट, क्वेरी, क्वेश्चन, कंसर्न आता है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूँगा। और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। मिलते फिर किसी नई वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।
एक मिनट में एक परसेंट बैटरी ड्रेन हो रही है।
ठीक है।
और अगर बैटरी रिप्लेसमेंट का अगर इशू जो आप ट्रबल शूट करते हो उसमें कितना कंसीडर करते हो रिप्लेसमेंट के लिए?
सर अगर फाइव मिनट के अंदर फाइव परसेंट से ज़्यादा ड्रेन हो रही है तो बैटरी के अंदर फॉल्ट होता है। वो आईफोन का कॉमन टेस्टिंग है हर ब्रांड के, हर मॉडल के, हर मॉडल के लिए, चाहे वो आपका ट्वेल्व मिनी हो, एट हो, सिक्स हो, थर्टीन हो, अगर बैटरी पाँच मिनट के अंदर पाँच परसेंट से ज़्यादा ड्रॉप डाउन हो रही है तो फिर वो बैटरी के अंदर इशू है।
तो मेरा फाइव परसेंट फाइव मिनट में फाइव परसेंट ड्रेन है और कभी फिफ्टी परसेंट से जब बैटरी नीचे रहती है तो ज़्यादा ड्रेन जाता है।
हम्म। वो कभी अभी क्या है, थोड़ा टेम्परेचर की वजह से टाइम गर्मी के सीजन में हो जा रहा है।
हाँ।
कई बार कई फोन ऐसे हैं जो अस्सी परसेंट से ऊपर चार्ज ही नहीं हो रहे हैं, तो वो तो अभी कभी इस टाइम हाई टेम्परेचर की वजह से बैटरी ऑप्टिमाइजेशन इशू जो ऑप्शन हम ऑन करते रहते हैं उसकी वजह से हो जाता है।
और कुछ महीने बाद अगर मुझे और बैटरी में ड्रेन दिखाई देता है या बैकअप अच्छा नहीं आता तो उस केस में रिप्लेसमेंट हो जाएगा ना बैटरी का?
बैटरी तीन महीने की वारंटी होती है, पूरे फ़ोन की छः महीने की। बैटरी में कभी भी ड्रेनेज आपको दिखाई देती है ना या सर्विस पर आ जाती है तीन महीने के अंदर, तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट करवा के दे देंगे उसको।
तो क्या इस केस में बैटरी रिप्लेसमेंट हो सकता है?
हाँ, बैटरी अननोन पार्ट आएगा
सिर्फ बैटरी चेंज करना है, उसमें अननोन पार्ट आएगा, बैटरी हेल्थ शो करेगा?
बैटरी हेल्थ शो नहीं करेगा, उसमें अननोन पार्ट करके आएगा।
उसका बैकअप लगभग कितना रहेगा अगर ओरिजिनल के साथ कंपेयर करें ऑन एवरेज?
दो बार आपको उसको ड्रेन आउट करनी पड़ेगी, लेकिन उसके बाद में आपकी एग्जिट बैकअप देना शुरू करेगी।
जैसे मान लीजिए ट्वेल्व।
ओरिजिनल के कंपैरिजन में अगर देखा जाए, ओरिजिनल जो देती है ना, ये मतलब ओरिजिनल जैसा ही बैकअप रहता है, आधा घंटा मुश्किल से इधर उधर होता है।
हाँ।